हरे कृष्ण, राधे राधे। आप सबका Krishnadasi krishnadarshan में बहुत बहुत स्वागत है। हर हर महादेव। सावन का महीना आ गया है और सावन के महीने में शिवपरीवार की बहुत विशेष रूप से पूजा की जाती है, बहुत विधि विधान से पूजा की जाती है। कहा जाता है कि सावन में भगवान शिव की पूजा करने से सभी मनोरथ पूरे कर होते हैं और साथ में माँ मंगला गौरी की पूजा, माँ माता पार्वती की पूजा करने से सदा सौभाग्यवती होने का आशीर्वाद मिलता है। तो यहाँ पे हम चर्चा करेंगे शिव जी की पूजा में ध्यान रखने योग्य बातें क्या-क्या हैं। तो चलिए हम बात करते हैं। शिव पुराण के अनुसार भगवान शिव को कौन सी चीज़ चढ़ाने से मिलता है क्या फल। किसी भी देवी देवता का पूजन करते समय उनको अनेक चीज़ें अर्पित की जाती हैं। प्राय भगवान को अर्पित की जाने वाली हर चीज़ का फल अलग-अलग होता है। शिव पुराण में इस बात का वर्णन मिलता है कि भगवान शिव को अर्पित करने वाली अलग-अलग चीज़ों का क्या फल मिलता है। शिव पुराण के अनुसार कौन सा अनाज भगवान शिव को चढ़ाने से क्या फल मिलता है। भगवान शिव को चावल चढ़ाने से धन की प्राप्ति होती है। भगवान शिव को तिल चढ़ाने से पापों का नाश हो जाता है। भगवान शिव को जौ अर्पित करने से सुख समृद्धि घर में वास करने लगती है। गेहूं चढ़ाने से संतान सुख की प्राप्ति होती है। यह सभी अन्न भगवान को अर्पण करने के बाद गरीबों में वितरित कर देना चाहिए। शिव पुराण के अनुसार कौन सा रस यानी द्रव्य चढ़ाने से उसका क्या फल मिलता है। बुखार होने पर भगवान शिव को जलधारा चढ़ाने से शीघ्र लाभ मिलता है। सुख व संतान की वृद्धि के लिए भी जलधारा द्वारा शिव जी की पूजा उत्तम बताई गई है। नपुंसक व्यक्ति अगर शुद्ध घी से भगवान शिव का अभिषेक करें, ब्राह्मणों को भोजन कराएं तथा सोमवार का व्रत करें तो उसकी समस्या का निदान संभव है। तेज दिमाग के लिए शक्कर मिश्रित दूध भगवान शिव को चढ़ाएं। सुगंधित तेल से भगवान शिव का अभिषेक करने पर समृद्धि में वृद्धि होती है। शिवलिंग पर गन्ने का रस चढ़ाया जाए तो सभी आनंदों की प्राप्ति होती है। शिवलिंग पर अगर गंगा जल चढ़ाया जाए तो भोग और मोक्ष दोनों की प्राप्ति होती है। मधु यानी शहद चढ़ाने से भगवान शिव का अभिषेक किया जाए अगर तो टीबी जैसे रोग भी दूर हो जाते हैं। शिव पुराण के अनुसार जानिए भगवान शिव को कौन सा फूल चढ़ाया जाए तो उसका क्या लाभ मिलता है।
लाल व सफ़ेद आंकड़े के फूल से भगवान शिव का पूजन करने पर भोग व मोक्ष की प्राप्ति होती है। चमेली के फूल से पूजन करने पर वाहन सुख प्राप्त होता है। अलसी के फूलों से शिव का पूजन करने से मनुष्य भगवान विष्णु का प्रिय बन जाता है। शमी पत्तों से पूजन करने पर मोक्ष प्राप्त होता है। बेला के फूल से पूजन करने पर सुंदर व सुशील पत्नी प्राप्त होती है। जूही के फूल से शिव का पूजन करें तो घर में कभी अन्न की कमी नहीं होती है। कनेर के फूलों से शिव पूजन करने से नए वस्त्र मिलते हैं। हर श्रृंगार के फूलों से पूजन करने पर सुख संपत्ति में वृद्धि होती है। धतूरे के फूल से पूजन करने पर भगवान शंकर सुयोग पुत्र प्रदान करते हैं, जो कुल का नाम रोशन करता है। लाल डंठल वाला धतूरा पूजन में शुभ माना गया है। दुर्वा से पूजन करने पर आयु बढ़ती है। तो ये थे जो कि प्रभु शिव, भगवान शिव भोलेनाथ जी को कौन सा चीज़ चढ़ाने से, कौन सा द्रव्य चढ़ाने से, कौन सा अनाज चढ़ाने से, कौन सा पुष्प चढ़ाने से क्या फल मिलता है। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।